हाय फ्रेंड्स, आज आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही सिंपल आलू और मूली की फलियों की सब्ज़ी, जिसे मोंगरे भी कहते हैं। बिल्कुल कम मसालों में बन जाती है और झटपट से बनने वाली है। आजकल सीज़न में ये बहुत मिल भी रही हैं। तो बस करना क्या है, इसको आगे और पीछे से इसकी जो डंडियाँ हैं ना एक्स्ट्रा, इसको निकाल कर साफ़ कर लीजिए बहुत अच्छे से। ये बहुत ही आसानी से साफ़ भी हो जाती है और इसका स्वाद भी बहुत ही अच्छा लगता है। इसमें मैं आलू काट लिया है मैंने, प्याज, लहसुन को मैं काट के डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसको पीस के डाल सकते हैं। कुछ सब्जियाँ जो है सरसों के तेल में अच्छी लगती हैं, वैसे हम लोग सरसों का तेल ही खाते हैं। तो मैंने सरसों के तेल में जीरा, मेथी दाना, लहसुन और साथ में प्याज और हरी मिर्च डाला है। प्याज को ज़्यादा नहीं भूनेंगे, इसी स्टेज पे हल्दी, धनिया पाउडर और लाल मिर्ची डाल देंगे। आलू भी डाल देंगे इसी स्टेज पर और इसे मिक्स कर लेंगे और ढककर थोड़ा सा आलू को पका लेंगे कि आलू थोड़े से सॉफ्ट हो जाएँ। आलू के स्लाइस थोड़े मोटे हैं तो पकने में टाइम लगेगा, तब तक मैं फलियों को भी चॉप कर लूँगी। फलियाँ भी चॉप हो गई हैं, इसको भी मैं इसी में मिला दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक दो मिनट के लिए अच्छे से चलाएँगे और इसमें ना मसाले भी बहुत ही कम लगते हैं, पर बनती बहुत ही चटपटी है। इसका टेस्ट और बढ़ाने के लिए आप इसमें ना टमाटर की प्यूरी डाल देंगे तो ज़्यादा अच्छी लगेगी, थोड़ा लिक्विड ही हो जाएगा। लेकिन हम तो दाल चावल के साथ खाने वाले हैं इसको, तो मैं इसी तरीके से बना रही हूँ। बस मैंने इसमें एक टमाटर को चॉप करके डाला है और साथ में नमक डाला है टेस्ट के अकॉर्डिंग। अच्छे से मिक्स कर लें। अब इस स्टेज पर मुझे ऐसा लग रहा है कि आलू अभी कच्चे हैं, तो मैं इसमें दो चम्मच के करीब इसमें पानी ऐड कर दूँगी। अगर आपने आलू के स्लाइस पतले लिए हैं तो पानी ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मेरे आलू के स्लाइस थोड़े मोटे हो गए थे तो मैंने दो चम्मच पानी ऐड किया और ढक के इसको स्टीम दे दिया और नमक भी अच्छे से मिक्स हो गया इसमें, तो तैयार हो गई मूली की फलियों की सब्ज़ी। तो आप इसे पूरी पराठों के साथ खाएँ और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें।